नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Preet classes में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम ALP technician जो साइंस PYQ की सीरीज चल रही थी उसमें 20 अगस्त 2018 के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन करने वाले हैं। इससे पहले के सभी शिफ्टों के क्वेश्चन हमने अपलोड कर दिए हैं, अगर वो आपने नहीं देखे तो आप उन्हें जाकर प्लेलिस्ट चेकआउट करके ज़रूर देखें। देखिए इस शिफ्ट का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, खाने का नमक NaCl किससे बना होता है? तो NaCl जो है ये एक लवण होता है जो अम्ल और क्षार की क्रिया करवाने पर बनता है। इसमें option number A right answer हो जाएगा। यह एक मजबूत अम्ल और एक मजबूत क्षार के से मिलकर बनता है। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग इत्र बनाने के लिए बनाने के साथ साथ स्वाद के एजेंट बनाने के लिए भी किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एस्टर का यूज किया जाता है। किसका यूज किया जाता है? एस्टर का। एथेनॉल, एथेनॉल जो है अपने शराब के अंदर पाया जाता है, एल्कोहल एथेनॉल होता है वो उसमें। अगर किसी शराब में मेथेनॉल है तो वह एक जहरीली शराब बन जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित तत्वों में से किसमें कुल तीन कोश और बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन हैं? तो आर्गन जो है इसमें बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होंगे। आर्गन का परमाणु क्रमांक जो है वो कितना होता है? अठारह होता है। यह एक अक्रिय गैस है। कैसी गैस है? अक्रिय गैस, जो अठारहवें वर्ग में रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डैश में प्रचुर मात्रा में सफ़ेद फाइबर पाए जाते हैं। तो सफ़ेद फाइबर किसमें पाए जाते हैं? स्राव में, टंडन में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह के व्यास को क्या कहा जाता है? तो इसको छेद कहा जाता है, एपर्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किसी संकुचित स्प्रिंग में सामान्य लंबाई के स्प्रिंग से अधिक ऊर्जा होती है, क्योंकि स्प्रिंग संकुचित होने के कारण इनमें से निम्न में से क्या होता है? तो इसमें स्थितिज ऊर्जा संकुचित हो जाती है, जिसके कारण अधिक ऊर्जा होती है। कोई स्प्रिंग है इस तरीका से जिसके अंदर एक तो दबी हुई है यानी कि संकुचित की हुई है, इसके अंदर स्थितिज ऊर्जा अधिक होगी, और एक जो नॉर्मल स्प्रिंग है उसकी बजाय इसमें अधिक होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक फूल के प्रजनन का भाग कौन सा होता है? तो फूल का जो प्रजनन भाग होता है वो पुंकेसर और कार्पल्स ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मान ले एक काल्पनिक यह जिसका द्रव्यमान और त्रिज्या दोनों पृथ्वी के आधे के बराबर हैं। एक काल्पनिक पिंड है जिसका द्रव्यमान और त्रिज्या दोनों पृथ्वी के आधे के बराबर हैं। यदि पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण क्या है, जी है, तो उस ग्रह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण कितना होगा? तो इसका त्वरण हो जाएगा टू जी। कितना हो जाएगा? टू जी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
परमाणु संख्या वाला, कितने परमाणु संख्या वाला एक तत्व एक क्षारीय ऑक्साइड उत्पन्न करेगा? तो 20 जो परमाणु क्रमांक जिसका है वो एक क्षारीय ऑक्साइड उत्पन्न करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मनुष्य में अनैच्छिक क्रियाएं जैसे कि रक्त दबाव, लार और उल्टी को इस द्वारा नियंत्रित किया जाता है। तो किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो मेडुला ऑब्लोंगेटा के द्वारा इसको नियंत्रित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नाइट्रोजन के निम्न ऑक्साइड में से किसको लाफिंग गैस कहा जाता है? तो लाफिंग गैस जो है एन टू ओ को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अवतल दर्पण का उपयोग नहीं है, कौन सा नहीं है? टॉर्चों में, सेविंग दर्पण के रूप में, और ऑप्शन नंबर सी है रियर व्यू दर्पण के रूप में, हेडलाइट्स में। तो इसका जो है अवतल दर्पण का उपयोग कौन सा नहीं है? Option number C rear view दर्पण के रूप में इसका नहीं है। इसमें होता है उत्तल दर्पण यूज। कौन सा होता है? उत्तल दर्पण यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अवतल दर्पण में हमेशा वस्तु कैसी दिखाई देगी? बड़ी दिखाई देगी। इसको सेविंग के दौरान टॉर्चों में, हेडलाइट्स में ई एन टी डॉक्टर इसको यूज करते हैं, जबकि जो साइड मिरर होता है उसमें उत्तल दर्पण का यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक तत्व का परमाणु भार डब्ल्यू है और परमाणु संख्या एन है, तो इस परमाणु के केंद्र में प्रोटॉन की संख्या कितनी होगी? परमाणु संख्या एन है तो परमाणु संख्या के बराबर ही प्रोटॉन होते हैं। प्रोटॉन और परमाणु संख्या क्या होती है? बराबर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक गेंद ऊपर की ओर फेंकी जाती है, 80 मीटर की ऊंचाई तक ऊपर जाती है और अपनी मूल स्थिति में लौट आती है। 7 सेकंड के बाद इसका विस्थापन का परिणाम कितना होगा? देखिए यहाँ पर एक गेंद जिसको हमने ऊपर की साइड फेंका, यहाँ से इस बॉल को ऊपर की साइड फेंका, तो यहाँ पर हम इसको कोई ना कोई वेग देंगे जिसको मानेंगे हम प्रारंभिक वेग यू। इसमें दे नहीं रखा है तो ये हमें यू निकालना पड़ेगा, लेकिन हमें यह पक्का पता है कि ऊपर जाके जब बॉल वापस लौटेगी तो वहाँ पर वेग क्या हो जाएगा, 80 मीटर ऊंचाई जाकर ये वापस लौटेगी, तो यहाँ पर जो वेग है फाइनल वेग वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसके आधार पर हम यू निकालेंगे, उसके बाद में हम इसका विस्थापन निकालेंगे। देखिए ये सूत्र होता है अपने जो गति का समीकरण होता है, बी स्क्वायर बराबर U square plus two A S. Two A S तो यहाँ पर क्या होगा, गुरुत्वीय त्वरण लेंगे तो टू जी एस हो जाएगा। अब देखिए वेग क्या है अपना फाइनल वेग, अंतिम वेग जीरो बराबर प्रारंभिक वेग हमें निकालना है U square plus two minus का दस, क्योंकि ऊपर जा रहे हैं तो क्या हो जाएगा माइनस दस, एस, एस कितना दे रखा है अस्सी मीटर, यहाँ अस्सी लिख देंगे। अब इसको करेंगे हम तो you square बराबर ये माइनस होगा तो इधर दूसरी साइड जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, कितना हो गया ये सोलह सौ, यू बराबर हो गया अपने सोलह सौ का, इसका वर्गमूल करेंगे तो चालीस मीटर पर सेकंड, ये इसका प्रारंभिक वेग आ गया। इतने वेग से हमने बॉल ऊपर फेंकी। उसके बाद में हमें निकालना है विस्थापन, यानी इसके लिए जो हम गति का तीसरा समीकरण है वो यूज करेंगे, एस बराबर U T plus half A T square. इसमें हम वैल्यू पुट करेंगे तो यू प्रारंभिक वेग कितना है चालीस, सात सेकंड बाद में पूछा टाइम सात सेकंड हो गया, प्लस एक बटे दो माइनस दस टी स्क्वायर यानी सात का स्क्वायर यहाँ कर देंगे, चालीस सत्ते सात चौका अट्ठाईस दो सौ अस्सी माइनस, इसको हम जब करेंगे तो ये कितना हो जाएगा चार सौ नब्बे और बटे दो करेंगे तो ये हो जाएगा दो सौ पैंतालीस, कितना हो जाएगा दो सौ पैंतालीस माइनस करेंगे तो ये कितना आ गया पैंतीस मीटर, इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। समझ में आया हो तो वीडियो को साथ ही लाइक कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी विद्युत चालक के किसी भी क्रॉस सेक्शन में दो कूलम का आवेश एक सेकंड में प्रवाहित किया जाता है तो इसमें उत्पन्न करंट कितना होगा। देखिए यहाँ पर हमें धारा निकालनी है, करंट निकालना है, तो धारा आई बराबर करंट यानी धारा आई बराबर होता है आवेश बटे समय, या कहें हमें एकांक समय में प्रवाहित आवेशों की संख्या, तो आवेश बटे समय, तो आवेश कितने प्रवाहित हो रहे हैं अपने दो, दो कूलाम एक सेकंड में, तो बराबर आ गया दो एकम दो, यानी दो एम्पियर की धारा यहाँ पर प्रवाहित होगी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव शरीर का पीएच स्तर क्या होता है। तो मानव शरीर का पीएच स्तर होता है सात पॉइंट जीरो से सात पॉइंट आठ तक। देखिए पीएच स्केल को हम कई बार बता चुके हैं आपको पिछले वीडियो में, अगर आपने अभी वीडियो नहीं देखे हैं तो आप इसमें देख लीजिए। पीएच स्केल होता है जीरो से सात और सात से चौदह, जीरो से चौदह तक का एक स्केल होता है जिसमें सात पर उदासीन होता है। क्या होता है, अगर किसी पदार्थ का पीएच मान सात है तो वह उदासीन प्रवृत्ति का होगा, अगर सात से कम है तो वह कैसा होगा, अम्लीय एसिडिक उसका नेचर होगा। अगर सात से अधिक है तो वो होगा क्षारीय प्रवृत्ति का। कैसी प्रवृत्ति का हो जाएगा, क्षारीय प्रवृत्ति का। हाइड्रोजन के ऋणात्मक लॉगरिथम को, हाइड्रोजन की सांद्रता के ऋणात्मक लॉगरिथम को क्या कहते हैं हम, पीएच मान कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विद्युत प्रवाह की अंतरराष्ट्रीय मानक इकाई क्या है, तो एम्पियर है विद्युत प्रवाह की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
न्यूलैंड्स के आवर्ती वर्गीकरण में दसवां तत्व निम्नलिखित में से किसके जैसा दिखता है? तो तीसरे तत्व के जैसा दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आनुवंशिक सामग्री के वाहक कौन होते हैं? तो जीन जो हैं आनुवंशिक सामग्री के वाहक होते हैं। आनुवंशिकी की खोज किसने की थी? ग्रेगर जोहन मेंडल, इनको आनुवंशिकी का जनक कहा जाता है। तो ये था इस शिफ्ट का लास्ट क्वेश्चन। और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, जिससे उन्हें भी इसमें हेल्प मिल सके। देखिए, ये साइंस की आपके लिए ई बुक तैयार की गई है, जिसमें सी बी टी वन और सी बी टी टू के प्रीवियस ईयर के उनतालीस सेट जो हैं एक साथ कंबाइन किए गए हैं और आपके लिए यह बहुत ही बेहतरीन ई बुक है। आप इसको अगर लेना चाहते हैं तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये आपकी आने वाली शिफ्टों में बहुत ही हेल्पफुल हो।